गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स चलिए हम लोग अपनी मैस की नेक्स क्लास स्टार्ट करते हैं पिछली क्लास में हम लोगों ने टू डिजिट्स के नंबर को एड़ करना सीखा था आज उसी को आगे बढ़ाएंगे ठीक है एक्सराइस 2.6 हमने 2.5 तक कर ली थी आज हम लोग 2.6 करेंगे ठीक है देखो कैसे करेंगे यह दियान देंगे देखे जैसे यह कोश्चन नंबर फर्स्ट का ए ठीक है यह देखो 9 है और उसमें 17 एड़ करना है तो पहले वन्स वाले नंबर को एड़ करते हैं 9 और 7 को एड़ करेंगे तो 9 के आगे नाइन लाइन की चलेंगे अगर आप डेरेक्ट कर सकते हैं तो डेरेक्ट करेंगे रफ पे करना चाहें रफ पे करेंगे ठीक है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 7 लाइन की चलेंगे यह आप 1 2 3 4 5 6 7 हो क्या है यह 16 आया ठीक है तो 16 का 6 यहां लिख लेंगे और 1 साथ में उपर लिख लेंगे यह वन और यह वन मिल करके कितना हो गया टू, 26 ठीक है जिन कोश्चन पे मैं टिक लगाऊंगा उन कोश्चन को आप अपनी कॉपी पे करेंगे और जिन कोश्चन पे टिक नहीं लगेंगे उनको बुक पे करेंगे ध्यान से सुनिएगा जिन कोशन पर मैंने टिक लगाया जैसे ये B, D, F और H इनको आप कॉपी पर करेंगे और बाकी जो बचे हुए कोशन हैं उनको आप बुक पर करेंगे चलो अगला कोशन देखो कोशन नमबर 2 देखे, 49 प्लस 9, तो 49, 49 और ये 9 सेम, अगर आप डिरेक्ट कर सकते हो तो डिरेक्ट करेंगे लाइन खीच के करना चाहो तो आप लाइन खीच के करोगे ठीक है, 9 और 9 हो गया 18, तो 8 यहां लिख देंगे और 1 इसके उपर ऐसे, ठीक है, 1 और 4 कितना हो गया, 5 इस इस दा 58, ठीक है, अब देखो, नेक्स्ट एक और कोशन में करके दिखाता हूँ 27 और ये 8, 8 और 7 होता है 15, तो ये 5 जो है, 1 स्वाला वो हम लोग यहां लिखनेंगे और 1 को ऐसे उपर, 2 और 1 कितना हो गया, 3, 35, ठीक है कोशन नमबर C और D, ये कॉपी पे करेंगे, ठीक है, समझ गए कोशन नमबर 1 का B, D, F और H, ये कॉपी पे और बागी जो बचे हुए कोशन्स हैं वो किस पे करने हैं, आपको, बुक पे करने हैं, ठीक है और कोशन नमबर 2 का C और D, आपको किस पे करना है, कॉपी पे करना है और सबसे सुन्दर बात ये, कि साफ साफ लिखना है बटा, गंदा काम नहीं करना और डिजिट के नीचे डिजिट लिखोगे तो कभी add करने में गलती नहीं होगी अभी अगर habit डालोगे संदर काम करने की तो आगे भी habit में रहेगा संदर संदर काम करना ठीक है? तो साब सुतरा काम करेंगे गंदा काम बिलकुल नहीं करेंगे exercise 2.7 फिनिश कर लेंगे उसके बाद हम लोग की जल्दी exercise खतम हो जाएगी ठीक है? फिर हम लोग word problem पे भी आएंगे word problem कैसे करते हैं यह हम आपको बताऊंगा चलिए फिर next class में मिलेंगे तब तक के लिए बाई